दोस्तों स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel mahan Sir में। और दोस्तों हम लेके आए हैं हड़प्पा की तीसरी क्लास, जिसमें हम क्वेश्चन कर रहे हैं हड़प्पा के, और 20-20 क्वेश्चन करके हम कर रहे हैं। एक क्लास इसकी और लगने वाली है, उसके बाद सारे के सारे जो क्वेश्चन हैं आपके क्या हो जाएंगे, कंप्लीट हो जाएंगे। तो कंटिन्यू करते हैं इसको और शुरू करते हैं। इससे पहले थोड़ी सी जानकारी दे देता हूं कि हमारी इतिहास और पॉलिटी की क्लासें चल रही हैं, तो वहाँ पे जाके आप उनको भी देख सकते हैं। और बड़े स्ट्रक्चर्ड बाय चला रहा हूँ मैं, मतलब उसमें जो है आपको पीडीएफ जो मिल रही है ना, वो बहुत शानदार पीडीएफ मिल रही है। और अगर किसी भी क्लास की आपको उसमें पीडीएफ नहीं भी मिल पाती है तो आप उससे परेशान नहीं होइएगा, उसकी कंप्लीट पीडीएफ मैं एक बना के आप लोगों को दे दूंगा, जिसमें आप पूरा का पूरा, जैसे कि पूरा इतिहास, पूरा आपका पॉलिटी रिवीजन हो जाएगा। लेकिन आप क्लास को देखिएगा, क्लास में बड़ी चीज़ें मैंने अच्छे ढंग से समझाई हैं, ऐसे आपको शायद ही कहीं समझने को मिला होगा। बहुत अच्छे से मैंने समझाया, एक एक वर्ड को वहाँ पे मैंने डिफाइन किया हुआ है। तो वो चीज़ें भी आप लोग देखिए, जिससे आप लोगों का नॉलेज बढ़े, आप लोगों की कैपेसिटी बढ़े चीज़ों को पढ़ने की और चीज़ों को समझने की, और आप एक अच्छा परफॉर्म कर पाएँ अपनी किसी भी एग्जाम में। तो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन आज का क्या है हमारा। तो पहला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, हड़प्पा में एक उन्नत जल प्रबंधन, जल प्रबंधन प्रणाली का पता चलता है। बताइए, एक उन्नत मतलब एक बहुत बेहतरीन जल प्रबंधन प्रणाली का पता लगता है हड़प्पा में, तो वो कहाँ से मिली थी? क्या वो लोथल से मिली थी, मतलब धोलावीरा से मिली थी, या लोथल से मिली थी, कालीबंगन से मिली थी, आलमगीर से मिली थी? तो बताइए कौन सा वो ऑप्शन होगा जो इसका सही ऑप्शन होगा। देखिए, जो ये उन्नत जल प्रबंधन की जो प्रणाली मिलती है ना, ये आपकी एक तो मोहनजोदड़ो से भी मिलती है, हड़प्पा से भी मिलती है। लेकिन अगर आपको कोई क्वेश्चन में पूछा जाता है तो अगर वो चीज़ें नहीं दी हुई होती हैं तो आपको धोलावीरा लगाना होता है, और धोलावीरा में ही ये चीज़ मिलती है। धोलावीरा में बहुत उन्नत जल प्रबंधन की प्रणाली मिलती है। यहाँ पे एक जलाशय भी मिलता है। और यहाँ पे आप लोगों को मैं बता देता हूँ कि क्या बोलता हूँ मैं, एक चीज़ मुझे याद नहीं आ रही है, जिसमें तूफान जैसे कुछ साक्ष्य आपको देखने को मिलते हैं, तो वो भी आपको यहीं से मिलते हैं। तो पहला क्वेश्चन का पहला ही आंसर आपका क्या है, ए ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्या है आपका, हड़प्पा के मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ था? बताइए, हड़प्पा के लोग जो मिट्टी के बर्तन बनाया करते थे उस पर किस रंग का प्रयोग किया करते थे? तो वो लाल रंग का प्रयोग करते थे, या फिर हरा और नीला करते थे, या पांडु रंग, या फिर नीला। तो वो जो लोग करते थे प्रयोग, वो नील लाल रंग का इस्तेमाल करते थे। किस रंग का इस्तेमाल करते थे? लाल रंग का इस्तेमाल करते थे। ए ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है, सिंधु सभ्यता निम्नलिखित में से किस युग में पड़ता है? मतलब हम इतिहास को जो पढ़ते हैं वो तीन अलग-अलग पीरियड में पढ़ते हैं। एक तो आपका प्रागैतिहासिक काल, एक आपका क्या है आद्य ऐतिहासिक काल, और एक आपका क्या है ऐतिहासिक काल। तो इसमें हम तीन टॉपिक में, मतलब तीन कालों में पढ़ते हैं। तो बताना इनमें से कौन सा होगा। देखिए, अब आद्य ऐतिहासिक काल क्या होता है, ऐतिहासिक काल क्या होता है, प्रागैतिहासिक काल क्या होता है, ये मैंने आपको जब हड़प्पा की क्लास पढ़ाई थी वहाँ पे मैंने तीनों चीज़ें आपको समझाई थी। तो आप क्लास को देखिए जाके, वहाँ पे ये सारी चीज़ें मैंने समझाई हैं। तो हड़प्पा को जो हम पढ़ते हैं वो आद्य ऐतिहासिक काल में पढ़ते हैं, और आद्य ऐतिहासिक काल वो होता है जिसमें चीज़ें लिखित रूप में तो मिलती हैं और क्या है साक्ष्य के तौर पे आपका क्या है आर्कियोलॉजिकल जो मतलब होते हैं ना, खुदाई से प्राप्त साक्ष्य, वो चीज़ें भी हमको मिलती हैं। दोनों चीज़ें मिलती हैं, लिखित भी मिलती हैं और आर्कियोलॉजिकल साक्ष्य भी मिलते हैं हमको, और दोनों के आधार पर जिस हिस्ट्री का डिसाइडेशन होता है तो वो आपकी आद्य ऐतिहासिक कहलाती है। लेकिन यहाँ पे एक बात मैं मिस कर रहा हूँ, क्या जो लिखित साक्ष्य मिलते हैं उनको पढ़ा नहीं जाता है, वो पढ़ने में असमर्थ होते हैं, ऐसे इतिहास को हम आद्य ऐतिहासिक काल कहते हैं। तो सही ऑप्शन क्या है आपका, डी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सिंधु घाटी सभ्यता की विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल में घरों में कुओं के अवशेष मिले हैं? बताना है कौन सा ऐसा स्थल है जहाँ पे घर में कुएं भी मिलते थे, कुएं भी मिलते थे। अगर मैं बहुत ज़्यादा लेवल में जाऊं तो वहाँ पे रसोई घर भी होता था, स्नाना घर भी होता था, जैसे कि बाथरूम होता था, सारी चीज़ें होती थी जो आज के दौर पे होती हैं ना, सारी चीज़ें हुआ करती थी। तो वो कौन सा शहर है बताइए, वो कौन सा स्थल है? तो वो आपका कौन सा है, हड़प्पा है, कालीबंगा है, लोथल है। वो आपका क्या है, आपका मोहनजोदड़ो एक ऐसा स्थल है जो बहुत विकसित आपका स्थल मिलता है। तो सही जवाब आपका क्या होगा, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता को खोज निकालने में जिन दो भारतीयों का नाम जुड़ा है बताइए वो कौन है। तो कौन से दो भारतीय हैं जिन्होंने सिंधु सभ्यता को खोज निकाला था? दयाराम साहनी और राखाल दास बनर्जी हैं, जॉन मार्शल और ईश्वर प्रसाद हैं, ये तो नहीं होगा। आशिर ये तो हमने पढ़ा ही नहीं है। माधव स्वरूप बस और बीबी लाल ये भी नहीं है, क्योंकि हड़प्पा की जो खोज की थी, सिंधु घाटी सभ्यता की जो खोज की थी वो दयाराम साहनी और राखाल दास बनर्जी ने की थी। तो सही ऑप्शन आपका क्या है, डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी, बताइए रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी वो कहाँ पे पड़ता है? देखिए रंगपुर एक आपका क्या है, रोपड़, ये दो ऐसे नाम हैं जहाँ पे मैं भी कंफ्यूज होता हूँ। मैं जो रंगपुर हूँ और जो आपका रोपड़ है, रोपड़ तो आपका पंजाब में पड़ता है और जो ये रंगपुर है ये गुजरात में पड़ता है। गुजरात में ही एक स्थान है सौराष्ट्र, तो सौराष्ट्र में ही आपका क्या आता है, ये रंगपुर आता है। तो ये क्या है आपका सौराष्ट्र में पड़ता है आपका रंगपुर, गुजरात वाले इलाके में। तो ये आप कंफ्यूज मत होना, क्योंकि रंगपुर से मैं कंफ्यूज होता हूँ, कभी कभी मैं पंजाब में चला जाता हूँ और कभी कभी मैं रंगपुर के नाम से हरियाणा पे चला जाता हूँ। तो आप लोग कंफ्यूज मत हो। तो ये कहाँ पे, गुजरात में और सौराष्ट्र में है। तो इसका सही ऑप्शन क्या है आपका, सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है।
और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी कौन थे? प्रभारी बोले तो अध्यक्ष कौन थे, मतलब किसकी अध्यक्षता में ये खुदाई हो रही थी? क्या वो लॉर्ड मैकाले थे, क्या वो सर जॉन मार्शल थे, लॉर्ड क्लाइव थे, कर्नल टाड थे? तो आप लोगों को तो पता ही होगा कि हड़प्पा सभ्यता की जो खुदाई कराई थी वो आपके सर जॉन मार्शल ने कराई थी। और कब हुई थी? 1921-22 में। 21 में हड़प्पा की हो गई, 22 में मोहनजोदड़ो की हो गई थी। तो इसका सही जवाब क्या है आपका? बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों क्या है, निम्नलिखित में से मतलब निम्न में से किस पशु की आकृति जो मोहर पर मिली है जिससे ज्ञात होता है कि सिंधु घाटी एवं मेसोपोटामिया की सभ्यताओं के मध्य व्यापारिक संबंध थे? बताइए वो कौन सी मतलब ऐसी पशु की आकृति है जिससे पता लगता है कि सिंधु घाटी सभ्यता और मेसोपोटामिया की सभ्यता में ट्रेड को लेकर क्या थे संबंध थे, व्यापार को लेकर क्या थे संबंध थे। तो वो तो आपको पता ही होगा। यहाँ पे ना घोड़ा की आकृति मिली है ना गधा की, ये आपकी किसकी मिली है? बैल की आकृति मिली है। और हाथी की आकृति भी नहीं मिली है। उस मोहरों की बात कर रहे हैं, किस पे? मोहरों की बात, जो मेसोपोटामिया और सिंधु घाटी सभ्यता के व्यापार को दर्शाती है, तो वो आपकी बैल की आकृति मिलती है उस पर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों? नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे, किसमें भी विश्वास करते थे, किस चीज़ को माना करते थे, किसकी पूजा करते थे, ऐसा पूछा गया है। तो आत्मा और ब्रह्मा में बिल्कुल भी नहीं, वो आत्मा और ब्रह्मा को नहीं मानते थे। कर्मकांड में तो बिल्कुल भी नहीं फंसे हुए थे। ये यज्ञ प्रणाली ऐसा तो कुछ था ही नहीं उनके पास, ये सिर्फ मातृ शक्ति में मानते थे, मातृ देवी को मानते थे और पशुपति को भी मानते थे। तो सही जवाब क्या है आपका? ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, निम्नलिखित में कौन सा सिंधु स्थल समुद्र तट पर स्थित नहीं था? अब ये क्वेश्चन आपको फंसाने वाला है, इसमें आपको अगर थोड़ा सा भी नॉलेज है, अगर एक पॉइंट का भी नॉलेज है तो आप कर जाएंगे, वरना आप नहीं कर पाएंगे। देखिए यहाँ पे देखिए, ये सुरकोतड़ा मुझे नहीं पता कहाँ पे, लोथल कहाँ पे है, बालाकोट कहाँ पे, ये मैं नहीं जानता, लेकिन मैं ये जानता हूँ ये जो कोट दीजी है ये आपका कहाँ पे पड़ता है? इलाहाबाद में पड़ता है। कहाँ पे पड़ता है? इलाहाबाद में पड़ता है। और इलाहाबाद में जब ये पड़ता है तो इलाहाबाद तो आपका समुद्र के किनारे तो है नहीं, तो ये वाला स्थल आपका क्या है? समुद्र तट का स्थल नहीं है। बाकी आपका लोथल, सुरकोतड़ा, बालाकोट ये सारे के सारे गुजरात के स्थल हैं। और ये जो हैं स्थल ये सारे के सारे गुजरात के तो हैं ही, और ये समुद्र के किनारे आपके क्या हैं, समुद्र के तट पे स्थल हैं। तो सही जवाब इसका क्या होगा, कौन सा नहीं पूछा है, तो आपका कोट दीजिए होगा। तो सही ऑप्शन क्या है आपका? डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
निम्नलिखित में से कौन मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है? ये क्वेश्चन मैंने मतलब जब मैं हड़प्पा सभ्यता को पढ़ा रहा था तो मैंने चिल्ला चिल्ला के आप लोगों को बताया कि जब भी मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत की बात की जाए तो आप कभी भी कभी भी ये विशाल स्नानागार नहीं लगाएंगे, कभी भी ये विशाल स्नानागार लगा ही नहीं सकते। विशाल स्नानागार सिर्फ एक बहुत बड़ा स्नानागार तो था, लेकिन बड़ी इमारत नहीं थी। तो बड़ी इमारत कौन सी थी जो मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है? वो आपकी क्या थी? विशाल अन्नागार या धान्य कोठा, जिसमें धान रखे जाते थे या अन्न रखा जाता था। तो अन्नागार इनकी सबसे बड़ी इमारत थी, सबसे बड़ी बिल्डिंग थी, सबसे बड़ी इनकी एक तरीके से आर्किटेक्चर की एक सबसे बड़ी विशेषता इनकी क्या थी? ये विशाल अन्नागार ही था। तो सही जवाब क्या है आपका? ऑप्शन बी है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हड़प्पा कालीन लोगों ने नगरों में घरों के विन्यास के लिए कौन सी पद्धति बनाई थी? बताइए, घरों को मतलब किस तरीके से उन्होंने सजाया था, घरों को उन्होंने किस तरीके से डिवाइड किया था, तो किस वे में उन्होंने ऐसा बनाया था? क्या कमल पुष्प की आकृति का इस्तेमाल किया था? बिल्कुल नहीं। गोलाकार तो थे ही नहीं, त्रिभुजाकार भी नहीं। त्रिभुजाकार आपकी हड़प्पा सभ्यता तो है, हड़प्पा सभ्यता का जो एक तरीके से जो आकार है वो तो आपका है, लेकिन उसमें जो स्थल मिले हैं उन स्थलों के बारे में और स्थल में जो नगरों में जो घर मिले हैं उनके बारे में बात की रही है। तो वो आपके किस तरह पे बने हुए थे? ग्रिड पैटर्न पे बने थे, ग्रिड प्रणाली पे बने थे, तो ग्रिड पद्धति पे वो बनाए गए थे। तो सही जवाब क्या है? Option C. अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है? सूची वन और सूची टू को मिलान करने से है। अब यहाँ पे देखिए सूची वन के हैं प्राचीन स्थल के नाम दिए गए हैं और आपकी क्या है सूची टू आपकी कहाँ पे है? सूची टू आपकी ये है। तो इसमें क्या है? पुरातात्विक अवशेष की बात की गई है। तो ये आपको देखना है। देखिए सबसे पहला स्थल आपका लोथल दिया है, फिर बी कालीबंगा, सी धौलावीरा और डी आपका बनावली। अब इनसे रिलेटेड कुछ चीज़ें दी गई हैं, वही आपको मिलाना है। जैसे कि जूता हुआ खेत, आप समझ गए होंगे कालीबंगा में है। गोदीवाड़ा का साक्ष्य आपका लोथल में है। पकी मिट्टी की बनी हुई हल्की आकृति आपकी कहाँ से मिली है? बनाबली से मिली हुई है। और आपके क्या है, हड़प्पाई लिपि के बड़े आकार के दस चिन्हों वाला एक अभिलेख आपका कहाँ से मिला है? धौलावीरा से मिला है। तो देखिए मैं यहाँ पे मिलाता हूँ। देखा लोथल का आपका क्या है? गोदीवाड़ा का साक्ष्य। तो लोथल का संबंध मतलब ए का संबंध इस क्या है बी से, मतलब जो टू है ना, ए लोथल में दिया है और टू में आपका गोदीवाड़ा दिया है, तो टू से आप मिला लीजिए। देखो ए का संबंध टू से है तो यहाँ पे है। अब नीचे में आप लोग देख लेता हूँ कि नीचे ऐसा तो नहीं है, तो नीचे ऐसा नहीं है, एक ही ऐसा ऑप्शन है जहाँ पे ए का संबंध टू से है, तो यही आपका ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। देखिए बिल्कुल सही भी होगा, एक ही ऑप्शन से मिला दिया मैंने और ज़्यादा देखा भी नहीं। तो मतलब क्या है, मैंने एक मिलाया, उसको देखा कहीं और तो नहीं उससे रिलेट कर रहा है ए का, अगर नहीं करता होता तो मैं दूसरे पे भी जाता और भी चीज़ें मिलाने की कोशिश करता। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, निम्नलिखित पशुओं में से किस एक का हड़प्पा सभ्यता में पाई मोहरों और टेराकोटा कलाकृतियों में निरूपण या अंकन नहीं हुआ है? बताइए कौन सा इसमें से एक पशु दिया है जिसमें हड़प्पा की जो मोहरें मिलती हैं या टेराकोटा मॉडल मिलता है उसमें इस जानवर का, इस पशु का अंकन नहीं किया गया है। तो देखिए शेर एक ऐसा जानवर है जहाँ पे हड़प्पा सभ्यता में कोई भी जिक्र नहीं मिलता है शेर का। हाथी का मिलता है, गेंडे का मिलता है, बाघ का मिलता है, क्योंकि तांबे के गेंडे की बात की जाती है, बाघ की भी बात की जाती है जो आपका पशुपति वाला होता है ना, वहाँ पे मिलता है। और जो हाथी है उसकी भी बात वहीं पे की जाती है, पाँच छः पशु वहाँ पे होते हैं। और <clears throat> इसमें जो सही ऑप्शन है वो आपका क्या है, आपका सही ऑप्शन आपका क्या है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। तो शेर ऐसा है जिसका जिक्र नहीं मिलता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हड़प्पावासी किस धातु से परिचित नहीं थे? तो ये क्वेश्चन आपको बताना है, हड़प्पावासी किस धातु से परिचित नहीं थे। देखिए अगर आपको नहीं भी पता है इसका तो आपको ये तो पता ही होगा ना कि लोहे से ये लोग परिचित नहीं थे। किससे परिचित नहीं थे ये लोग? लोहे, ये लोग क्या है, लोहे से परिचित नहीं थे। तो सही ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। बाकी सोना, चांदी, तांबा, कांसा, टिन, सीसा सबसे ये परिचित थे और सारी चीज़ों का ट्रेड भी करते थे ये। तो इसका सही ऑप्शन डी है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से किस हड़प्पाकालीन स्थल से युगल समाधान का साक्ष्य मिला? युगल समाधान जिसमें मतलब क्या होता है, दो लोगों को एक साथ बिठाया जाता है, बिठाया बोला जाता है, दफनाया जाता है। जैसे मेन और प्लस वुमेन को एक साथ जहाँ पे दफनाया जाता है वही आपका युगल समाधान बोला जाता है। तो ऐसा साक्ष्य आपका कहाँ से, लोथल से मिला है, कालीबंगा से मिला है, बनाबली से मिला है या हड़प्पा से मिला है। देखिए लोथल से आपका क्या मिला है, लोथल से ही आपका ये साक्ष्य मिला है। कालीबंगा से तो जुते हुए खेत मिलते हैं, बनाबली से आपका हल्की आकृति मिलती है, मिट्टी के हल्की आकृति, और हड़प्पा से तो आपको बड़ा ही मतलब अन्नागार बहुत सी चीज़ें मिलती हैं, तो आपको पता ही होगा। तो सही जवाब आपका क्या है इसका, लोथल है इसका सही जवाब। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कपास का उत्पादन सर्वप्रथम सिंध क्षेत्र में या सिंधु क्षेत्र में हुआ था, जिसे ग्रीक या यूनान के लोग किस नाम से जानते थे या किस नाम से पुकारते थे, ये आपको बताना है। तो ग्रीक या जो यूनान के लोग थे क्या वो सिंडन बोलते थे, कॉटन बोलते थे, या ये भी दोनों, या फिर हड़प्पा ही बोलते थे इसको। देखिए सिंधु सभ्यता का जो नाम पड़ा है वो ग्रीक, ग्रीक लोगों ने ही दिया है। किसने दिया है? ग्रीक लोगों ने दिया है। और क्या है, एक तरीके से उसको जो सिंडन, जो यहाँ पे कपास उगाया जाता था उसको ये सिंडन बोलते थे। सिंडन जब ये बोलते थे तो सिंडन से ही आपका इसका नाम सिंधु सभ्यता पड़ जाता है। तो सही जवाब आपका क्या है, ऑप्शन ए है, बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, हड़प्पा के काल का तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त होता है? तो हड़प्पा में तांबे का रथ आपका कहाँ से मिलता है? देखो कुनाल हरियाणा, कुनाल जो है वो आपका क्या है, यहाँ से तांबे के गेंडे मिलते हैं, तांबे के गेंडे नहीं चांदी के मुकुट मिलते हैं। कहाँ से मिल, क्या मिलता है? चांदी के मुकुट मिलते हैं। राखी गढ़ी से आपका क्या मिलता है? राखी गढ़ी से भी कुछ चीज़ें मिलती हैं, मुझे याद नहीं आ रहा है यहाँ पे क्या क्या मिलता है, काफ़ी चीज़ें मिलती हैं।
दयामाबाद में आपका क्या है, ये जो तांबे का रथ है ना, ये दयामाबाद में मिलता है। कहाँ पे मिलता है? दयामाबाद में मिलता है। बनाबली से आपको बताया मिट्टी के हल्की आकृति मिलती है। और तो इसका सही जवाब क्या है आपका? ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मिलान करना है आप लोगों को, बताना है, कूट दिए हुए हैं। किन किन धातुओं का आयात हड़प्पावासी करते थे? बताइए, हड़प्पावासी किन किन धातुओं का आयात करते थे? उत्तर कूट में दें। देखिए वो चांदी, टिन, सोना, ये सारी चीज़ों का करते थे। तो सही जवाब आपका क्या होगा? यही होगा। क्या ऑप्शन यही बिल्कुल सही जवाब होगा, वो सारी चीज़ों का ट्रेड करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों। हड़प्पावासी लाजवर्त एक सामग्री होती थी, जैसे आज सीमेंट होता है ना, आज सरिया सीमेंट आपका क्या होती है, मौरंग, ये सारी चीज़ें होती हैं ना, तो वैसे ही एक आ, मतलब भवन निर्माण सामग्री लाजवर्त हुआ करती थी। तो उसका ये आयात कहाँ से करते थे? ये आपके कहाँ से करते थे? हिंदुकुश क्षेत्र से, ईरान से, दक्षिण भारत से, या बलूचिस्तान से। तो इसका सही जवाब क्या है? वो हिंदुकुश क्षेत्र में एक क्षेत्र पड़ता है बदख्शां, तो वहाँ से ये लोग क्या करते थे, वहाँ से लिए लाजवर्त मंगाया करते थे और इसी से अपना भवन निर्माण बनाया करते थे, भवन का निर्माण करते थे, अपनी बिल्डिंग्स अपने घर बनाया करते थे। तो सही जवाब क्या है आपका? ऑप्शन ए है, हिंदुकुश क्षेत्र के बदख्शां से। तो कैसी लगी आप लोगों को क्लास? अगर क्लास आप लोगों को अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। और आप लोग कमेंट करिए कि कैसी क्लास लग रही है, क्योंकि आप लोग कमेंट नहीं करते हो तो मुझे अच्छा नहीं लगता है। आप लोग कमेंट किया करिए, इससे थोड़ा सा मुझे अच्छा लगने लगता है कि हाँ लोगों को पसंद आ रही है, तो मेरा भी मोटिवेशन बना रहता है वीडियो को लेके, चीज़ों को लेके, कंटेंट को लेके। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद।